हेलो एवरीवन, आज है सेवन्थ सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सुजलॉन के बारे में। देखिए तेईस रुपए का ये शेयर है और देखा जाए तो आज ना तेज़ी है ना गिरावट है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से अगर हम देखें तो सुजलॉन का शेयर गिरावट पे तो है। पच्चीस छब्बीस रुपए के करीब चला गया था ये, इवन छब्बीस के करीब था ये, वहाँ से लगातार थोड़ा थोड़ा करके ये करेक्शन अभी यहाँ पर चल रहा है। और हालांकि उससे पहले एक बहुत बड़ी तेज़ी भी हमने देखी, अट्ठारह से छब्बीस का सफ़र देखा, अभी छब्बीस से तेईस का सफ़र हम देख रहे हैं। बातचीत करेंगे इस कंपनी के बारे में कि फंडामेंटल्स कैसे हैं और ये जो करेक्शंस है वो क्या मायने रखते हैं। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए सुजलॉन का शेयर तेईस चौबीस है और एक महीने में अभी भी सत्ताईस परसेंट की बड़ी रफ्तार है और पिछले एक हफ्ते में यहाँ पर गिरावट आई है, जबकि बाजार ने अच्छे मूव बनाए हैं। इवन स्मॉल कैप और मिड कैप ने तो और बड़ी तेज़ी दिखाई है। तो सुजलॉन अभी ठंडा पड़ रहा है, जबकि बाकी कंपनियां जैसे कि खास करके पी एस यूज़ की बात करें, even small cap mid cap की बात करें तो वहां पर बड़ी तेज़ी है। पिछले एक साल का अगर हम ग्राफ देखें तब तो एक सौ पचास परसेंट का ग्रोथ भी है। देखिए लंबे समय से अटका था सात आठ रुपए के बीच में और जब तेज़ी आई तो ऐसी आई कि सीधा छब्बीस पे जाके अटका है ये। तो करेक्शन देखो लाजमी है ये, और ये जो करेक्शन आ रहा है ये एक हेल्दी करेक्शन है, ये कोई नेगेटिव करेक्शन नहीं है। कंपनी में कोई दिक्कत मेरे हिसाब से अभी नहीं है, पहले बहुत ज़्यादा दिक्कतें थी और खास करके डेट को लेकर दिक्कतें थी। कंपनी ने अपने डेट को रिस्ट्रक्चर किया पहले, बाद में कंपनी ने अपने शेयर्स से पैसा भी उठाया, उसके बाद अभी हाल फिलहाल में इन्होंने और दो हज़ार करोड़ रुपए रेज़ किए हैं। अभी ये हाल है कि जब दो हज़ार करोड़ रुपए ये लोग रेज़ कर रहे थे तब ऑलमोस्ट इन्होंने अपना नाइन्टी परसेंट डेट कम कर दिया था। तो अभी जब दो हज़ार करोड़ रुपए इन्होंने जब रेज़ किए तो कहीं ना कहीं अभी कंपनी उस पोजीशन पर है कि डेट नहीं है, ना के बराबर है अब उनके पास। और कंपनी की सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि पहले क्या था कि कंपनी ग्रोथ की तरफ जा रही थी, जिसके चलते बड़े-बड़े लोन्स इन्होंने लिए थे और बाद में जब पैसा आने में देरी होती, लोन चुकाने में देरी होती तो दिक्कत हो जाती थी इनको। लेकिन कंपनी अभी प्रॉफिट की तरफ जा रही है, अभी बहुत सारे प्रोजेक्ट पे बिड नहीं कर रही है, वहीं पे बिड कर रही है जहां पर इनको अच्छा खासा मार्जिन मिल रहा है। देखो मार्जिन है इस बिजनेस में, अच्छा मार्जिन है। यहाँ पर वॉल्यूम्स अगर आप देखो तो खुलते ही, ठीक है, बाजार जस्ट अभी खुला है और तकरीबन ढाई करोड़ शेयर ट्रेड हो चुके हैं। और देखो सुजलॉन हो, रिलायंस पावर हो, यहाँ पे बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर अभी ट्रेड हो रहे हैं। छोटी कंपनियां जो होती है ना, जो भैया निशाने पे होती है ऑपरेटर के, वहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पर शेयर ट्रेड करे जा रहे हैं अभी के टाइम पर, वो भी पाँच पाँच दस दस पैसों पर प्रॉफिट भी बुक करे जा रहे हैं यहाँ पर। सुजलॉन को लेकर अगर बात करी जाए तो according to money control user पचहत्तर परसेंट लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो, आठ परसेंट लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, सत्रह परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड करो। कंपनी में अगर आप नंबर्स देखोगे तो पिछले कुछ क्वार्टर में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट आया ज़रूर है। आप देखिए यहाँ पर कि रेवेन्यू वाइज थोड़ा सा पिछले दो क्वार्टर में इंप्रूवमेंट, हालांकि लास्ट क्वार्टर में इनके रेवेन्यू कम रहे, लेकिन प्रॉफिट वाइज अगर देखो तो चीज़ें ख़राब नहीं है।
चीज़ें ख़राब नहीं है। ये जो 2432 करोड़ का जो प्रॉफिट था ना, वो एक्चुअली लॉस था, क्योंकि वन टाइम प्रॉफिट था वो। और अगर आप देखोगे तो उसके बाद धीरे धीरे प्रॉफिट बढ़े हैं। और अभी मैं उम्मीद करूंगा कि ये नंबर्स अगले कुछ क्वार्टर में और बड़े देखने को मिले, क्योंकि अगर हम देखें तो इस कंपनी को पिछले कुछ टाइम में कई सारे बड़े ऑर्डर्स मिले हैं। खबरों में ये शेयर रहा है, ये यहाँ से ऑर्डर मिल गया, वहाँ से ऑर्डर मिल गया, कई सारे ऑर्डर मिले हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले 2-3 क्वार्टर जो होंगे, इसके बाद के भी जो क्वार्टर्स होंगे, ये वहाँ पर इनके जो नंबर्स होंगे वो अच्छे रिफ्लेक्ट होने चाहिए, अच्छे रिफ्लेक्ट होने चाहिए। सुजलॉन को लेकर अगर आप देखोगे तो हालांकि महंगा है, ये 62 का पी है, और सो, सोचो जब ये 26 का था तो ये इसका पी रेशो और ज़्यादा महंगा था। तो अभी ये थोड़ा बहुत नीचे अगर गिरता है तो भैया डेफिनेटली अट्रैक्टिव होगा ये, जब अपने सेक्टर पी के आसपास आ जाएगा। और इसीलिए 100% एनालिस्ट भी कह रहे हैं बाई करो। जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास 13.29% की होल्डिंग और ये लेटेस्ट पैटर्न है ये। हालांकि प्रमोटर ने बिकवाली करी है, पहले 14.50% की होल्डिंग थी, अभी 13.29% की होल्डिंग है, उनमें से भी 10.73% की होल्डिंग तो गिरवी है प्रमोटर की। देखो प्रमोटर की होल्डिंग वाकई में कम है, लेकिन यहाँ पर जो बड़े गेम्स हो रहे हैं वो म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक एफआईज नहीं, ये जो अदर्स है ना, अदर पार्टीज, 42.62% की होल्डिंग यहाँ पर हो रहा है। रिटेल के पास 22.32% की होल्डिंग है, एफआईएस के पास 10.87% की होल्डिंग है, 5.93% है डोमेस्टिक के पास, 4.98% है म्यूचुअल फंड्स के पास। और देखा जाए तो अच्छी खासी क्वांटिटी म्यूचुअल फंड ने खरीदी है। जून में 0.74% से अगस्त में बढ़ाकर 4.98 पर आ चुके हैं। तो म्यूचुअल फंड ने ऐसा कुछ देख लिया जो बाकी कोई नहीं देख पाया, ठीक है। डोमेस्टिक की भी 5.17% की होल्डिंग बढ़कर 5.93 पर आ चुकी है। एफआईएस की भी 7.80% की होल्डिंग बढ़कर आ चुकी है 10.87 पर। तो बड़े बड़े फंड हाउस ने तीनों ने मिलकर बड़ी क्वांटिटी खरीदी है। देखिए अभी क्या है कि ये जो करेक्शन आ रहा है एक हेल्दी करेक्शन, मैं मानता हूँ कि शायद यहाँ से अगर और करेक्शन बनता है, हालांकि देखो अगर है तो बेचने की ज़रूरत नहीं है, कैरी करते रहो इसको, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मेरे हिसाब से बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी ही अप्लाई करनी चाहिए। हर 20% के डिक्लाइन पर अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। यहाँ पर 20% ज़्यादा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये जब भागता है तो बहुत ज़्यादा भागता है, जब गिरता है तो भैया बहुत ज़्यादा गिरता भी है ये शेयर। पास्ट इसका इस तरीके से रहा है, लेकिन उम्मीद करते कि अभी सिचुएशन बदल चुकी है तो चीज़ें यहाँ पर बेहतर होती नज़र आ सकती है। अगेन मैं कहूँगा कि एक साथ बहुत सारी क्वांटिटी खरीदने की गलती मत कर लेना, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हो। हर 20% के डिक्लाइन पर धीरे धीरे ऐड करो। और देखो रिस्की है ये कंपनी, ठीक है, तो अगर आप बाई करते हो तो उतना ही बाई करो।
जितना आप मतलब सह सको। बहुत ज़्यादा अपने पोर्टफोलियो का अलोकेशन ऐसी कंपनी में भी करना सही नहीं होता है, ठीक है, जो अभी भी न्यूज़ पे चल रही है कि अगर ये खबर आ गई तो भाग जाएगा, ये खबर आ गई तो भाग जाएगा। तो इस चीज़ के बारे में ध्यान रखिए, बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.